संपूर्ण राष्ट्र को शनि अमावस्या की हार्दिक शुभकामनाएं। 4 दिसंबर 2021 शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। राष्ट्रवासियों, मेरे आराध्य का अद्भुत दिन है 4 दिसंबर 2021 शनि अमावस्या पर श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। अद्भुत मेरे आराध्य का ये दिव्य स्थान है। खाली दर्शन करने से आपका जीवन खुशियों से भरेगा। दिल्ली और एनसीआर के सभी लोगों को सादर आमंत्रित करता हूं शनिधाम में शनि अमावस्या के पावन पर्व पर। मित्रों और साथियों, कोरोना भले ही कम हुआ है, लेकिन prevention better than cure. Mask जरूर रखें, दूरी जरूर रखें, मर्यादाओं का पालन करें। नमो नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। मित्रों और साथियों, जो बात कहने जा रहा हूं ना, ये कड़वी जरूर है, लेकिन 100% सही है। दुनिया के सबसे ज्यादा सपने इस बात ने तोड़े हैं कि लोग क्या कहेंगे। मित्रों और साथियों, लोग तो कहेंगे, लोगों का काम है कहना, हमें अपने लक्ष्य पे ध्यान देना है। और जब हम अपने लक्ष्य पे ध्यान देंगे ना, तो मेरा विश्वास करो सफलता हमारे साथ होगी। लोगों ने किसको नहीं कहा है भाई, ये उनका काम है। हमारा काम है सत्य की डगर पे चलना। हमारा काम है अपने कर्मों में विश्वास रखना और कर्मों में शुद्धिकरण रखना। जीवन खुशियों से भरा रहेगा हमारा। नमो नारायण। वृश्चिक राशि वालों के लिए बृहस्पति देव का कुंभ राशि में संचरण क्या फल प्रदान करेगा, ये वीडियो वृश्चिक राशि वालों के लिए लेकर आया हूं कि कैसा रहेगा बृहस्पति देव का ये राशि परिवर्तन आपके लिए। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, 20 नवंबर 2021 रात्रि ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर देवगुरु बृहस्पति वृश्चिक राशि वालों के लिए चतुर्थ भाव कुंभ राशि से संचरण करेंगे। वृश्चिक राशि वालों के लिए बृहस्पति देव दूसरे और पंचम भाव के स्वामी होकर चतुर्थ भाव में विराजमान है। जिस समय बृहस्पति देव अपनी राशि परिवर्तन कर रहे हैं, उस समय के ग्रह योगायोग सूर्य केतु के साथ वृश्चिक राशि लगन भाव में है, चंद्रमा राहु के साथ वृषभ राशि सप्तम भाव में है, मंगल बुध के साथ तुला राशि बारहवें भाव में है, बृहस्पति कुंभ राशि चतुर्थ भाव में है, शुक्र धनु राशि दूसरे भाव में है और शनि मकर राशि तीसरे भाव में। ये उस समय के ग्रह योगायोग है। चतुर्थ स्थान में विराजमान बृहस्पति की पंचम पूर्ण दृष्टि अष्टम भाव पर है, सप्तम पूर्ण दृष्टि दसम भाव पर है और नवम पूर्ण दृष्टि द्वादश भाव पे, बारहवें भाव पे।
अब वृश्चिक राशि वालों के लिए बृहस्पति देव का कुंभ राशि में संचरण क्या फल प्रदान करेगा, इस बात पे मैं आना चाह रहा हूं, लेकिन उससे पहले कुछ कहना चाहता हूं। लेकिन कहने के लिए थोड़ा समय चाहिए होता है। बहुत से लोग कहते हैं साहब आप विषय पर नहीं होकर कुछ बोलते। अरे भाई विषय पे तब आऊंगा ना जब आपको समझा दूंगा। अब आप वास्तव में खाली फलादेश ही सुनना चाहते हैं तो ये दो तीन मिनट है, इसको स्कैप करिएगा और फलादेश सुन लीजिएगा। लेकिन यदि विषय को जान लेंगे तो फिर वो फलादेश जानने का एक आनंद कुछ और ही होगा। मकर राशि में शनिदेव संचरण कर रहे थे 20 नवंबर से पहले, और मकर राशि में बृहस्पति देव नीच अवस्था में थे, प्रतिकूल अवस्था में थे। और कोई व्यक्ति प्रतिकूल अवस्था में प्रफुल्लित और प्रसन्नचित नहीं रहता है, ऐसी अवस्था में उसका जो प्रभाव है वो शुभ नहीं होगा। यह अलग बात है कि नीच भंग राजयोग था, परंतु एक बात समझ लीजिएगा कि मकर राशि शनिदेव की राशि है, लेकिन शनिदेव भी मकर राशि में इतने सहज नहीं होते, क्योंकि मकर राशि पर प्रभुत्व है मंगल का, क्योंकि मकर राशि में मंगल ऊंच का होता है। जब मकर राशि में बृहस्पति देव का प्रवेश हुआ, बृहस्पति देव ने प्रवेश किया मकर राशि में नीच अवस्था में, तो पूरे चराचर जगत और राष्ट्र के जानकारी आपको है कि बहुत सी उठापटक, बहुत सी परेशानियां, कोरोना जैसी घटनाएं हमें देखने को मिली है। अब इस समय बृहस्पति देव कुंभ राशि में संचरण करेंगे और कुंभ राशि शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि है, और बृहस्पति स्वतंत्र अवस्था में, प्रफुल्लित अवस्था में कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और धनिष्ठा नक्षत्र में है। फिर शतभिषा में आएंगे दो जनवरी को, दो मार्च को स्वयं का अपना नक्षत्र पूर्व भाद्रपद नक्षत्र। तो ये बीस नवंबर से लेकर तेरह अप्रैल के बीच में धनिष्ठा यानी मंगल का नक्षत्र, शतभिषा यानी राहु का नक्षत्र और पूर्व भाद्रपद स्वयं अपना नक्षत्र, इसमें संचरण करेंगे। बहुत से मित्रों ने कहा कि अब बृहस्पति आ गए तो बहुत अच्छे फल मिलेंगे। नहीं साथियों, इस बात पर भी विचार करना होगा। इस समय बृहस्पति जीरो डिग्री पे रहेंगे कुंभ राशि में, और बृहस्पति की डिग्री इतनी साउंड नहीं है। कोई भी मसला हो, चाहे कोर्ट कचहरी का मसला हो, चाहे धन की प्राप्ति का मसला हो, तो जिस जो ग्रह आपको धन देगा, जिस डिग्री में वो बैठा हुआ है और उस ग्रह पर दृष्टि जब पड़ेगी, लेकिन डिग्रियां दोनों की इक्वल रहेगी। यदि कोई दस डिग्री, बारह डिग्री पे कोई ग्रह है, पंद्रह डिग्री पे कोई ग्रह है, जब बृहस्पति देव दस बारह डिग्री पे आएंगे और उस पर अपनी दृष्टि डालेंगे तो फिर धन भी मिलेगा, या परेशानियां हैं उस परेशानी से छुटकारा मिलेगा। तो अभी मैं आपको ऐसे अंधेरे में तीर नहीं मारता, मैं अपनी बात रख रहा हूं, ये आंकलन रख रहा हूं कि भाई बृहस्पति ने राशि परिवर्तन कर लिया, लेकिन धीरे धीरे समय आते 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 बृहस्पति राष्ट्र को और हम सब लोगों को एक अच्छा संकेत और अच्छा लाभ देंगे।
अब कुछ लोगों ने कहा Daati Maharaj हमारे घर में एक दो तीन लोगों की एक ही राशि है, न जाने कितने लोगों की वृश्चिक राशि होगी। मित्रों, राशि एक हो सकती है लेकिन ग्रह योगायोग नहीं, नवमांश एक जैसा नहीं, दसमांश एक जैसा नहीं, त्रिशांश एक जैसा नहीं, द्वादशांश एक जैसा नहीं, सर्वाष्टक एक जैसा नहीं, षडबल एक जैसा नहीं, भावबल एक जैसा नहीं। और लगन क्या है, लग्नेश कहाँ बैठा है, लगन पर किन ग्रहों की दृष्टि है, केंद्र त्रिकोण में किस तरह के ग्रह विराजमान है, इसके साथ साथ किस ग्रह की महादशा है इस समय आपको, किस ग्रह की अंतर्दशा है और महादशापति और अंतर्दशापति कहाँ विराजमान है, किन ग्रहों की दृष्टि है, ये सब देखना बहुत जरूरी। इन सारी बातों को ध्यान में रखकर एक आंकलन आपके सामने लेकर आया हूं। और ये शत प्रतिशत फलादेश तो नहीं हो सकता, लेकिन बृहस्पति के कुंभ राशि में संचरण का एक रुझान है, लेकिन अपने ग्रह नक्षत्रों को भी नहीं भूलना, इस बात का ध्यान रखेगा। एक प्रयास क्या है, एक आंकलन लेकर, एक रुझान लेकर आपके सामने हूं। हो सकता हूं मैं गलत भी हो सकता हूं, क्यों भाई, एक साधारण सा मनुष्य हूं, मैं कभी दावे नहीं करता, लेकिन ये रुझान बहुत प्रयास से मैं लिख के लाया हूं। मित्रों और साथियों, भारतीय सनातन संस्कृति की अद्भुत विधा है और इतना जल्दी इस कुछ कहना इतना सहज नहीं होता है। सारे सूत्रों को देखना बहुत जरूरी होता है। और Daati Maharaj इस राशि में आपके सामने आते हैं और अपने भावों को आपके सामने रखते हैं। ये दो चार मिनट इसलिए लिया कि आप समझें भाई, ये बहुत प्यारा विषय है। मैं जानता हूं बहुत से लोगों को ये बकबक लगेगी, तो भाई मैं स्केप कर लीजिएगा और आ जाइए फलादेश में। चलिए अब मैं बात करूंगा कि वृश्चिक राशि वालों के लिए कुंभ राशि में बृहस्पति का संचरण कारोबार, कामकाज और नौकरी के क्षेत्र में क्या फल देगा। तो कारोबार व्यवसाय की दृष्टि से वृश्चिक राशि वालों के लिए त्रिकोण और धनभाव का सौम्य कर केंद्र में कुंभ राशि बृहस्पति में संचरण, केंद्र में कुंभ राशि में बृहस्पति का संचरण वृश्चिक राशि वालों के लिए उत्तम परिणाम और बेहतर लाभ का संकेत। केंद्र और त्रिकोण का स्वामी भाई, त्रिकोण का जब भी स्वामी हो, यानी पंचम और नवम भाव का स्वामी होकर केंद्र में बैठ जाता है कोई ग्रह, तो बहुत उत्तम फलों को प्रदान देता है भाई। तो ये जो राशि परिवर्तन है वृश्चिक राशि वालों के लिए अच्छा रहेगा। जीवन में अचानक सकारात्मक, लाभदायक और कामकाज और कैरियर और कारोबार की परिस्थितियां तैयार होगी। कारोबार के क्षेत्र में, कामकाज के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में मनोनुकूल संतुलन बनेगा, लाभ स्रोतों में वृद्धि होगी, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, कार्य क्षेत्र का विस्तार प्रबल अवसर, मनोनुकूल लाभदायक कारोबारी यात्राओं का योग, इसमें किया गया पूंजी निवेश आपके लिए अच्छे परिणाम देगा। व्यापार में कोई बड़ा करार, बड़ा सौदा, अनुबंध की प्राप्ति का प्रबल योग, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ता का संकेत दे रहा है। रोजगार के साधनों की प्राप्ति होगी, कामकाज और व्यवसाय में मनोनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे, प्रतिकूल व्यवसायिक परिस्थितियों से छुटकारा मिलेगा और कारोबार में प्रतिद्वंदियों से पीछा छूटेगा। मित्रों साथियों, यदि केमिकल का कोई व्यवसाय है, ऑयल का कोई व्यवसाय है, होटल लाइन है, संगीत की लाइन है, रेस्टोरेंट है, फिल्म इंडस्ट्रीज है, रेडीमेड वस्त्र है, फैशन डिजाइनिंग है, या जमीन जायदाद का कोई काम है, मॉडलिंग का कोई क्षेत्र है, प्रॉपर्टी सेल प्रेजेंस, वाहन सेल प्रेजेंस, ट्रांसपोर्ट या ऊर्जा से संबंधित कोई क्षेत्र है आपका, या वहां आप व्यवसाय करते हैं या फिर आपकी नौकरी है, तो समय आपके लिए अच्छा संकेत दे रहा है इस क्षेत्र में। मनोनुकूल कारोबारी यात्राओं का योग भी है, लाभ मिलेगा, परंतु कहते हैं कि यात्रा में थोड़ी सी सावधानी अपेक्षित है। मैं ये भी कहना चाहूँ, कारोबार में मनोनुकूल सफलता तो आप पास है, लेकिन योजनाओं को गुप्त रखना बहुत जरूरी है। कैरियर की बात करूं, जॉब की बात करूं, रोजगार की बात करूं, तो बृहस्पति का ये राशि परिवर्तन जॉब के हिसाब से पूर्ण सफलता और लाभ का संकेत दे रहा है। जॉब संबंधी परेशानी से छुटकारा मिलेगा। इस समय मनोनुकूल कैरियर संबंधी मसले हल होंगे। हालांकि स्थान हानि करो जीवा, ये सूत्र है बृहस्पति का कि जिस भाव में बृहस्पति विराजता है उस भाव में कमी करता है। इस समय थोड़ा सा संतुलन बनाकर चलना बहुत जरूरी, बहुत जरूरी है। व्यर्थ के लोभ में नहीं पड़े, ज्यादा पाने के चक्कर में जो पास हुए वो नहीं छूट जाए, इस बात का ध्यान रखिएगा। शॉर्टकट नहीं अपनाए, सरकार के साथ कोई दगा नहीं करे, तो बहुत जरूरी इस समय अच्छी सफलता के साथ साथ बेवजह की चतुराई नहीं दिखाइए, सूझबूझ विवेक से काम करिएगा, सफलता दामन चूमेगी। सरकारी मामलों में दखलंदाजी नहीं दे, कानून में दायरे में रहकर कार्य करेंगे तो और अच्छा रहेगा। परंतु व्यवसाय, नौकरी, आर्थिक दृष्टिकोण एक बात विशेष ध्यान रहेगा कि शेयर मार्केट, वायदा बाजार में आप रुचि रखते हैं, लाभ अच्छा है, लेकिन सावधानी अपेक्षित है। इस मामले में वायदा और शेयर मार्केट में पूंजी निवेश थोड़ा सा हानि का संकेत दे रही है। जल्दबाजी में जोखिम में कार्य में हाथ नहीं डालिए, नुकसान हो सकता है। नमन नारायण। अब बात करते हैं शिक्षा का क्षेत्र। पंचम भाव का स्वामी केंद्र में संचरण कर रहा है। विद्यार्थी और युवाओं के लिए शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से उत्तम फलों का संकेत नजर आ रहा है। पढ़ाई में रुचि बढ़ेगी, सब्जेक्ट पर आपकी पकड़ होगी, रोज शिक्षा के क्षेत्र में पूर्ण सफलता के योग है। देश विदेश में पढ़ाई के अच्छे योग, कैरियर संबंधी परेशानी से मुक्ति, परिवार का पूरा साथ, इसके साथ साथ शिक्षा के क्षेत्र में आर्थिक पक्ष को लेकर आ रही परेशानी से मुक्ति। परंतु वृश्चिक राशि के विद्यार्थियों को एक बात विशेष ध्यान में रखनी पड़ेगी कि अभिभावकों और शिक्षकों के प्रति लापरवाही परेशानी का सबब बन सकती, उनके प्रति आदर में कमी आई तो परीक्षा परिणाम प्रतिकूल रह सकते हैं। और अभिभावक और शिक्षकों के प्रति आपका आदर और सम्मान रहा तो परीक्षा परिणाम आपके बड़े अच्छे रहेंगे। शिक्षा और कैरियर की सफलता के प्रबल संकेत है, परंतु मेहनत, परिश्रम और कठिन संघर्ष से इनकार नहीं किया जा सकता। ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा जो आपको थाली में परोस के मिल जाए। संघर्ष है, मेहनत है, परिश्रम है। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता के लिए मेहनत का संकेत है। तथाकथित मित्र मंडली से सावधान और तथाकथित मित्रों से धोखे की प्रबल संभावना है। व्यर्थ की रात्रि भ्रमण भी नहीं करे। नमन और बात करते हैं पारिवारिक और सामाजिक दृष्टिकोण से। वृश्चिक राशि वाले पारिवारिक सामाजिक दृष्टिकोण से बृहस्पति का ये राशि पर प्रफुल्लित और प्रसन्नचित भावों का संकेत दे रहा है। पारिवारिक वातावरण अच्छा रहेगा, घर परिवार की आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, काम में मन लगेगा और सफलता अवश्य प्राप्त होगी। पारिवारिक मसलों में अनावश्यक पारिवारिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी। जीवन साथी के साथ मनोरंजन के क्षण उपलब्ध होंगे। ये क्षण आपके जीवन के यादगार क्षण होंगे, इसे इन्हें भूलना नहीं चाहिए और इसे संजो कर रखना चाहिए, ऐसे मौके को छोड़ना भी नहीं चाहिए। घर परिवार के मसले आसानी से सुलझेंगे, घर परिवार में मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, घर घर परिवार का अच्छा मेल मिलाप रहेगा, संतान के विवाह संबंधी परेशान छुटकारा मिलेगा। हाँ, एक बहुत जरूरी बात, इस समय आप अपनी वाणी में और संयम रख रहे और अपने से व्यवहार करते मर्यादाओं का पालन किया तो पैतृक संपत्ति के मसले भी आप ही के पक्ष में होंगे। थोड़ा सा एक बहुत जरूरी कि जीवन साथी की भावनाओं की कदर करना बहुत जरूरी है। नमो नारायण। अब मैं स्वास्थ्य की बात करूं, वृश्चिक राशि वालों के लिए स्वास्थ्य के दृष्टिकोण इस समय मिला जुला रहेगा, बहुत जरूरी है। इस समय दैनिक दिनचर्या को नियमित रखें और अपने को थोड़ा सा समय दीजिए। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत कि अनावश्यक अवसाद, तनाव, सोच से बचना होगा। इसके लिए बहुत जरूरी है आप नियमित मॉर्निंग वॉक करें, थोड़ा सा योग करें, थोड़ा सा प्राणायाम करें, ध्यान करें। अन्यथा हल्का सा संकेत नजर आ रहा है कि मानसिक तनाव की वजह से सर्वाइकल, उच्च रक्तचाप, निम्न रक्तचाप, लीवर, किडनी पर आप पर प्रतिकूल प्रभाव हो सकता है। कोई पुरानी बीमारी है तो सर्जरी की तैयारी है तो बहुत ज़रूरी है, योग्य चिकित्सक से सलाह लेके ही सर्जरी कराएंगे तो अच्छा रहेगा। नमो नारायण। क्या उपाय करें वृश्चिक राशि वाले? चार महीना तेईस दिन का ये राशि परिवर्तन है। परेशानी से बचने के लिए यदि हर रोज विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें या श्री सूक्त या पुरुष सूक्त को सुने तो बहुत उत्तम रहेगा। हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान सूर्य को जल देने के बाद शिव मंदिर में भगवान शिव के शिवलिंग पर ग्यारह बेलपत्र अर्पित करिएगा। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम स गुरुवे नमः बृहस्पति के बीज मंत्र को जाप करिए और पक्षियों को दाना डालना बड़ा शुभ रहेगा और पानी की व्यवस्था करना बड़ा लाभकारी रहेगा। नमो नारायण। तो वृश्चिक राशि वालों, ये था कुंभ राशि में बृहस्पति का प्रवेश। अपने अनुभव के आधार पर आंकलन, मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। और मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो मेरा निवेदन है आपसे कि इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस चैनल को शेयर जरूर करें, वैल्यूबल कमेंट जरूर करें और लाइक जरूर करें। पुनः आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। संपूर्ण राष्ट्र को शनि अमावस्या की हार्दिक शुभकामनाएं। चार दिसंबर 2021 शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। राष्ट्रवासियों, मेरे आराध्य का अद्भुत दिन है चार दिसंबर 2021 शनि अमावस्या महोत्सव। श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। अद्भुत मेरे आराध्य का ये दिव्य स्थान है। खाली दर्शन करने से आपका जीवन खुशियों से भरेगा। दिल्ली और एनसीआर के सभी लोगों को सादर आमंत्रित करता हूं शनिधाम में शनि अमावस्या के पावन पर्व। मित्रों और साथियों, कोरोना भले ही कम हुआ है लेकिन prevention better than cure. Mask जरूर रखें, दूरी जरूर रखें, मर्यादाओं का पालन करें। नमन। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daati Maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daati Maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daati Maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो नारायण।